नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके मारे यूट्यूब चैनल आउनलाइन शर्डिवेटीके में दोस्तों आज हम आपके लिए स्लस्टी सामजी ज्यान के अंदर इतिहास का टॉपिक से गण लेग रहा हैं जिसके इंदर हमारे इतिहास से संबनित प्रशन है हडपा से संब किये है तो चलिए स्टाट करते हैं सबसे फिस्ट क्विशन यहां पर है हडपा के खंडो का पहली बार वरणन निम्न में से किस ने किया था तो यहां पर खंडों का पहली बार वरणन की बात हो रही है उत्खनन की बात नहीं हो रही है तो यहां पर इसका सही उत्तर है और सेकंड जो रहेगा चार्ल्स मैशन ने इन खंडों का पहली बार वरणन किया है आपसे सेगर यहां उतर है चलिए हडपा सब्यता की सबसे स्वीकरत समय उधी निम्न में से कौन सी मानी गई है तो देखी ये प्रस्ण जो है थोड़ा कन्फ्यूस करने वाला प्रस्ण है क्योंकि यहां पर दो अलग अलग तरह के मत देखने को मिलते हैं कुछ लोग से 2300 Judah 200 टक से मानते हैं हलाकि 1750 ऐसमें कीवल सब्साय और कुछ सची 25 थी सर्वे यहां पर देखने को मिलते हैं क्योंकि दोनों थी मुझे कारवन हड़िकर वंदल फिनलता था एक तो थोड़ी सी समझ्छ से यहां पर बनती है की कि मिझे सहीания तो मुझे जाद तर उत्तर जो मिला है मैं से यहां पर टिक कर रहा हूं आप अपने इस तर से भी आपको यह दी गलत लगता है तो आफसल सेकेंड को भी सही मान सकते हैं क्योंकि उसमें एक्यूरेट नहीं दे रखा है 1750 से इसलिए मैं 1750 वाले फोर्थ उप्सन को यहां टिक था और यहां उत्तर में निम्न मैंसे कहां तक फैला हुआ था तो यह फैला हुआ था और संथर्ड जो है मांडा तक यह फैला हुआ था चलिए अगला है हडपा सब्विता की अर्थ व्यवस्ता आधारित थी तो हडपा सब्विता की अर्थ व्यवस्ता मुखी रूप से कि पर आधारिती व्यापार पर या करसी पर तो ये उपरक्त दोनों पर ही आधारिती निमने में से किस धातु का उप्योग हडपा सभिता में नहीं होता था यहां पर नहीं होता था यह देखना है तो लोहा जो है यह नहीं होता था क्योंकि हडपा सभिता के अंदर तांबा और कांसा के उप्योग के प्रमान मिले हैं चलिए अगला है हडपा कालिन लोगों को धातु कर्म विज्ञान में दक्षिता प्राप्त थी इसकी पुस्टी किस तथिय से होती है तो इसकी पुस्टी होती है देखे धातु कर्म विज्ञान में दक्षिता और दक्षि कोन हो सकता है जो उनका एक उच्ट तरीगे से मिस्रन, उच्ट अनुपात में मिस्रन कर सके तो यहाँ पर अफसन थर्ड जो है काश यूप करनों के लिए तामर और टीन का उच्ट अनुपात मिस्रन इससे उनके धातु कर्म विज्ञान में दक्षिता की पुस्टी होती है चलिए अगला देखते हैं अगला है निमन कथनों पर विचार कीजिए सामवेद के साथ जैमिनी ब्राहमन और तांडिय ब्राहमन संबन्द है जिसे 25 ब्राहमन भी कहा जाते था अगला है सभी ब्राहमनों में सत्पत ब्राहमन सरवादिक विश्ट और महतुप३्ण उत्त यहां पर कूंसा कथन सथी है किवल एक किवल दो किवल तीस थर्ड जो है एक और दो दोनों तो ऑफिसन थर्ड जो है यहां पर सही है चलिए अगे बढ़ते हैं निम्न कथनों पर विचार कीजिए उपनिशदों को भारती प्राचिन दार्शनिक विचारकों का सबसे निम्न स्तरी स्तरोत माना जाता है और सेकंड है उपनिशदों से संक्राचारी और रामानुजी के दार्शनिक सिद्धान तो उप जते तो यहाँ पर कौन सा कथन सत्ती है तो यहाँ पर जो कथन सत्ती है वो केवल option second जो रहेगा केवल दो ही कथन यहाँ पर सत्ती है चलिए आगे बढ़ते हैं रिगवेदिक समाज के संगडन के संदर्व मैं निम्न में से कौन सा कथन सत्ती है तो फस्त दिया है रिगवेदिक समाज के संगणन गाधर गोतर था, सेकैंड है रिगवेदिक समाज पित्र फठत्मक था, थर्ड है इस काल में संवर्वार प्रतत पृठ्ट पसलिती और फॉर्थ है उपर०रुक्त सभी, तो यहां पर इसका उत्तर रहेगा उपर०रुक्त स तब इसको सही उत्तिए सिंद्रवों में निम्नि मैंसर कोन्सा कफन असतजी हैे हम में देखना है ईकल को देखते हैं। पसुओं में हाथी सरवाधिक महतुपूर्ण था वेदी कल की आर्थिक इस्तिती के संदर्वन बातुरी है और पसुओं में हाथी सरवाधिक महतुपूर्ण था जिसका रिगवेद में 176 बार उलेख मिलता है ये कथन यहां पर गलत है तो option third यहां पर इसका सही उत्तर है प् सोला महा जनपदों में वज्जी तथा मल राज तंतरात्मुक थे अब इनमें से कौन सा कथन जो है ये सत्ति है कौन सा कथन सत्ति है तो उपरक्त फर्स दिया है किवल एक सिकन दिया है किवल दो थर्ड एक और दो दोनों और फॉर्ट है इनमें से कोई नहीं तो यहां पर क कथन सत्ती रहेगा हमारा एक और दो दोनों ऑफ्षन थार्ड जो रहेगा ये इसमें सत्ती रहेगा चलिए आगे बढ़ते हैं निम्न मैंसे किस महा जन्पद की राजधानी कोशामबी थी तो यहां कोशामबी जो थी ये थी आफ्षन फर्स्ट वत्स की राजधानी चलिए आगे है निम्न कथनों में पर विचार कीजिए सोला महा जन्पदों में अश्मक सरवादिक सक्तिशाली था दूसरा दिया है सोला महा जन्पदों में अश्मक ही एक ऐसा जन्पद था जो दक्षिन भारत में गोदावारी नदी के किनारे इस्तिता तो इनमें से कौन सा कथन सही है, तो यहां पर हमारा उत्तर रहेगा, आगे इसके उत्तर देखते हैं, कौन सा सही है, तो यहां पर सही रहेगा केवल दो, जो रहेगा, यही यहां पर सही है, चलिए आगे देखते हैं, सूची एक और सूची दो का मिलान करें और दिये गए कुटो मैसे सही कुट पर निशान लगाएं अब इसको थोड़ा सा स्जूम कर लेते हैं ताकि हमें पूरा प्रसन एक साथ दिख जाए तो यह हमने इसको जूम कर लिया अब देखते हैं चलिए तेकि यहाँ पर हमें जो महा जनपत थे और उनकी जो राजधनी थी उनका यहाँ पर मिलान करना है तो सबसे पहले दिया है अंग तो अंग की जो राजधनी थी वो थी और संथर्ड जो है चमपा ये दूसरा दिया है कोशल तो कोशल के सहरा जाने थी स्रावस्ति और थर्ड दिया है वज्जी वज्जी काम है आपन वैशाली, वैशाली को विदे या मिथिला भी कहा जाता है इसकी बाद में हैं चैदी चैदी की जो रहेगी ये शुक्ति मति तो इसके हिसाब से यहाँ पर सही उत्तर जो रहेगा ये हमरा उसन फरस्ट रहेगा ये वाला इसके अनुराफ अनुरुस्तार हमें इसको मिलान करना है चलिए आगे बढ़ते हैं लगभग 3900 वर्स पूर्व आरंबिक नगर हडपा और मोहन जोड़ो कई कारणों से समाप्तिकी और कगार पर आने लगे अब इसके यहाँ पर कारण क्या थे तो उन कारणों में से एक कारण है देखिए यहाँ पर काफी मद्भेद हुआ है इस हडपा सब्भेदा की समाप्तिके कगार पर अब इसके बारे में थोड़े साथ को एक चर्चा सुनाता हूँ तो यहां पर देखिए कुछ विदवानों का ऐसा कहना है कि नदियां सूख गई थी और अन्नी का यह कहना है कि जंगलों का विनास हो गया था और इसका कारण यह भी हो सकता है कि यहां पर इंटे पकाने के लिए इधन के जरूत पड़ती थी इसके अलावा मवेशियों के बड़े बड़े जुन्डों से चारगा और घास के मेदान समब्त हो गए थे कुछ इलागों में बाड़ा गई थी लेकिन इन कारणों से यह इसपस्ट नहीं हो पता है कि सभी नगरों का अंत के से हो गया क्योंकि बाड़ा और नदिया सूखने के असर कुछ ही इलागों में हो था अब देखे यह यहां पर इसके बारे में थोड़ा सा डीटेल से हमने देखा अब यहां पर इसका सही उत्तर कुन सा माना जाए तो कुछ विद्वान अलग बात करते हैं कुछ जो है अलग बात करते हैं तो यहां पर जो माना गया है इसको इसका सही उत्तर माना गया है उसक आगे देखते हैं, जारतर महा जनपदों की मजबूत किलेबंदी थी, अब वो क्यों थी किलेबंदी, तो किलेबंदी इसलिए थी, क्योंकि उनके जो शाषक थे, उनके शाषकों को आकरमन का भय था, और वे स्वयम रक्षा, स्वयम की रक्षा को सुनिश्चत करना चाते थे इसलिए उन्होंने महा जनपदों की मजबूत किलेबंदी की थी, तो अफसन सेकेंड जो रहेगा, वो यहां पर मरस सही उतरे, चली अग्रा है, निमने मैसे किस सेंदाव से अगनी कुंड के साक्ष मिले हैं, तो अगनी कुंड के साक्ष मिले हैं, आफसन फोर्ट जो जो हड़पा शब्विता है इसके दर मिले व्रहत इसनानागार जो है इनको सर जानमार्सल ने विश्रु का एक अद्बुद नमुना निर्मान कहा है चलिए आगे देखते हैं अगला है गीता है अब गीता क्या है तो गीता महावरत का एक भाग है ये चलिए आगे है वेद सुरी सिंदु गहांटी सब्विता के किस इस्थान की सरुपरतम खुदाई की गई थी तो सिंदु गहांटी सब्विता के किस इस्थान की सरुपरतम खुदाई की गई थी तो ये खुदाई की गई थी हडपपा की और सुन्थार्ड जो रहेगा यहां पर सही प्रस न रहेगा और कब की गई थी ये भी पूछा जा सकता है तो आप ये भी ध्यान रखें कि ये जो की गई थी ये की गई थी 1921 के अंदर की गई थी और किसके दौरा तो दैरा साहनी के दौरा ये की गई थी चलिए अब जिसे मोहन जोड़ो है तो मोहन जोड़ो की खुदाई कब की गई थी तो ये की गई थी 1922 के अंदर और ये की गई थी इसके उत्खरन करता जो थे वो थे राखल दास बनर जी थे इसी प्रकार से काली बंगा तो काली बंगा की जो खुदाई की गए थी ये की गए थी 1935 में और इसके उत्खनन करता जो थे वो अमला नंद घोस्त थे और बीबी लाल ये इनके सांती थे इसी प्रकार से एक हमारा यहां पर बचता है लोथल तो लोथल की उत्खनन वर्स है इसका 1972 और यह किया था रंगनाथ रावने तो चारों का आप धियान रखें तो किसी के बे बारे में ऐसा प्रस्न यहां पर पूछा जा सकता है चलिए आगे बढ़ते हैं हड़ापा सभिता का संबंद किस विदेशी सभिता से था तो इसका सही उत्तर है और यहां पर बात देखें थोड़ा से यह कही गई है आंसिक रूप से गद्य है तो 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 आंसिक उसका सही उत्तर है, चलिए अगरा है, निवन में से किस भारती साहेतिक धरवर का अर्थ रिक्तिस्तान गुरू के पास जाकर समीब बैठना है, तो ये किसका है, तो ये है option third, उपनिशल्द, तो है ये इसका सही उत्तर है, अगला मारा प्रस्ण है, किस काल में करपरथा का व विशिष्ट रूप में तो यह रहा था आफसन फर्स्ट जो है महा जनपाद में यह विशिष्ट इसका महात हुथा चली अगला है रिगवेद काल में कौन से तीन देवता विशेष कर प्रमुख थे अब रिगवेद काल में कौन से देवताओं को महातुपुर ने इस्थान तीन देखताओं को तो वो दिया था इसे के अगनी इंद्र और शौम को यहां पर महतुपुर्ण ने इस्थान दिया था चलिए अगला है शर्ण सवरत भासा जिस परिवार का हिस्सा मानी जाती है उसे कहते हैं बहुती अच्छा प्रस्ट है यह और सब्सक्राइब जिस भाषा परिवार का हिस्सा मानियती उसे कहते हैं तो इसे कहते हैं भारत ये रोग ये इसका अफसन थर्ड जो है ये इसका सही उत्तर है और इसे भारोपी भी कहा जाता है अगला हमारा प्रस्न है सत्यमेव जयते लिया गया है तो ये लिया गया है अगला हमारा प्रस्न है इन में से एक संगीत में माना जाता है बहुत इच्छा प्रस्न है कौन सा वेद जो है वो संगीत में माना जाता है तो देखें सामवेद जो होता है इसके अंदर गायन और बातों का उलेख है तो यह हमरा यहां पर सही उत्तर रहेगा शामविद रिगवेद में गंगा और यम्न नदी का रिक्तिस्थान बार नाम आया है तो इसका उत्तर है उपसंद सेकेंड एक बार नाम आया है चलिए अगरा प्रस्थन है भारत लोगों का एक समू था जिसका उलेख रिगवेद में मिलता है और वे रिक्तिस्थान में रहते थे तो यहां पर इसका सही उत्तर जो रहेगा यह रहेगा उपसंद फोर्थ उत्तर पश्रिम भारत अगरा हमने प्रस्थन है रिगवेद की मूल रशना रिक्तिस्थान भाषा में हुई है तो रिगवेद की रशना जो है यह हुई है संस्कृत भाषा में और वेदी संस्कृत भाषा में यह हुई है आप्शन सेकेंड यहां पर सही उत्तर है अगला है पुरू यदू और भ चलिए आगे बढ़ते हैं सिंदु घांटी सभिता का विशाल इसनानागार कहां पाया गया है तो ये सिंदु घांटी सभिता का विशाल इसनानागार मोहन जोद्डो में पाया गया है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला हमारा प्रस्न है हडपा संसक्रति सिंदु घांटी सभ पिदैके अभिलेग मक्यता किस स्वस्तू पर बने मिले हें तो अउफ़ स्थ हम रहेगा मोहरों पर अब यह पर बात्तिय जो मोहरे हुआ करते थे वह भी वह पत्थरों को बनाते थे तो option second यहाँ पर सही उतर है अगरा है उत्तर वैदी काल में आरी संस्कृति का कैंदरी इस्थल था तो ये इसका सही उत्तर यहाँ पर रहेगा अगरा हमारा प्रस्थन है रिगवेद के विशे में निम्न लिखे तीन कतनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चैन कीजिए देखिए यहाँ पर फस्थ दिया है यहाँ रिगवेद लगवग 3500 वर्ष पूर्वल लिखा गया था देखिए यहाँ पर फिक्स एक वर्ष बता दिये है 2500 वर्ष पूर्वल अगला है इसकी रश्णा प्राकरत में की गए थी और इसमें 1000 सदीक प्रात नहीं देखिए यह तो सबका अलग-अलग समय कुछ इसे 3815 वर्ष का पूरू बताते हैं कि तब इसकी रशन हुई है तो यहां पर इसे अनुमानित भी बोल देते हैं तो हम लगभग मान लेते कि लगभग है यह इसके प्रंतों इसे फिक्स लिखाए इसलिए इसको सही यहां पर नहीं माना है औ और दूसरा तो अलड़ी गलत है इसे ही क्योंकि इसकी रशना जो थी वो संस्कृत में की गई थी चलिए दोस्तों यह थे हमारे आज के सामजी विज्ञान का पार्ट इतिहास का अध्याज 2 इसके अंदर हमने आरंभिक नगर और हड़पा सब्वितस संबंदित प्रशन सी पूछे गए थे उनको देखा वीडियो कैसा लगा आपको पसंद आया हो तो कमेंट करके जरूर रताइएगा ताकि हम इसके अगले पार्ट को बहुत जल्दी आपके समने लेकर आए हैं तो आप चैनल पर इतने समय तक बने रहे हैं उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद थेंक यू सो मुझ मिलते हैं जल्दी